नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रीति और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल APS MEDIA पर। बॉलीवुड अभिनेता Nawazuddin Siddiqui की पत्नी Aaliya ने कहा कि उन्होंने अपने पति के खिलाफ मुंबई के वर्सोवा पुलिस स्टेशन में बलात्कार की शिकायत दर्ज कराई। Aaliya Siddiqui ने इससे पहले भी नवाज पर मारपीट और प्रताड़ित करने के आरोप लगाए थे और अब कहा कि पुलिस ने सबूतों के साथ बलात्कार की शिकायत दर्ज कराई है। आगे बता दें कि Aaliya Siddiqui ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो जारी किया। इसके कैप्शन में लिखा, एक महान एक्टर जो महान इंसान बनने की कोशिश किया करता है, अक्सर उसकी बेरहम माँ जो मेरे मासूम बच्चे को नाजायज़ बोलती है, वो घटिया आदमी चुप रहता है। वर्सोवा पुलिस स्टेशन में कल ही इसके खिलाफ रेप की शिकायत प्रूफ के साथ दर्ज कराई। कुछ भी हो जाए, इन बेरहम हाथों में अपने मासूम बच्चे को नहीं जाने दूंगी। इसके अलावा Aaliya ने वीडियो में कहा कि Nawazuddin Siddiqui अपने पैसों की ताकत के दम पर उनके बच्चे उनसे छीनना चाहते हैं। Aaliya ने कहा, नवाज ने कल कोर्ट में एक केस डाला है जिसमें उनका कहना है कि वो बच्चों की कस्टडी चाहते हैं। मैं बस आप लोगों से ये जानना चाहती हूँ कि जिसने कभी बच्चे को महसूस नहीं किया, ना पेट में महसूस किया ना उसके बाद महसूस किया, जिसे नहीं पता कि इसके बच्चों का डायपर कितने का आता है, डायपर पहनाते कैसे हैं, उसे नहीं पता कि बच्चे बड़े कब हो गए, उसे कुछ नहीं पता। उन बच्चों को मुझसे छीनकर ये बताना चाहते हैं कि अपनी पावर से और दिखाना चाहते हैं कि वो बहुत अच्छा बाप है। वो अपने पावर का मिसयूज़ कर रहा है। अपने पैसों से तुम जितने लोगों को खरीदो, लेकिन तुम मेरे बच्चों को मुझसे नहीं छीन सकते हो। आगे बता दें कि Aaliya ने ये भी कहा कि तुमने मुझसे अपनी पत्नी नहीं माना, लेकिन मैंने तुम्हें हमेशा अपने पति माना। मेरे पास एक एक पैसे की प्रॉब्लम है और तुम मेरे बच्चे मुझसे छीन रहे हो। इसने मुझे हर तरफ से कमज़ोर कर रखा है और अब मुझसे मेरे बच्चे छीनने की कोशिश कर रहा है। ये अपनी पावर में इतना अंधा हो गया है कि इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा। मेरे एक बच्चे को पता नहीं कि बाप क्या होता है, वो उसके साथ कैसे रहेंगे। मुझे कोर्ट पर भरोसा है कि फैसला मेरे हक में ही आएगा। वेल, बता दें कि Nawazuddin Siddiqui का पत्नी Aaliya Siddiqui के साथ लंबे समय से विवाद चल रहा है। वेल, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है वो आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बताना ना भूलें और ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल APS MEDIA के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कर लें, जिससे कि हमारी आगे की आने वाली वीडियोस के अपडेट्स नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें।